फ्रेंड्स, राइट इन्फॉर्मेशन के साथ तो रियल वीडियो ले गया हूं। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आप कैसे प्रधानमंत्री yuva 2.0 में अप्लाई कर सकते हो और ये क्या है, कैसे आपको पैसा मिलेगा Per Month 50,000, किस टाइप से आपको अप्लाई वगैरह करना है, तो सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको लिखने में इंटरेस्ट है और आप सही तरीके से लिख सकते हो, बहुत ही मतलब जमा के लिख सकते हो, तो आपके लिए ये जो स्कीम है बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही मतलब आप बोल सकते हो कि आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है मतलब आगे बढ़ने का। तो क्या है इसमें, कैसे आपको क्या करना है, तो सब कुछ डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है वीडियो, आप देख लीजिएगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आप फैमिली मेंबर से भी आप शेयर कीजिए, जिनको भी अगर लिखने का थोड़ा भी इंटरेस्ट है, वो आगे जाना चाहते हैं लिखने के ऊपर, यानी राइटर वगैरह बनना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत ही सही होगा। तो आप फैमिली मेंबर से शेयर जरूर करना। तो सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज का जो वीडियो वीडियो के स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, प्रोसेस को करने के लिए आपको इस वेबसाइट में आना होगा। तो इस वेबसाइट का Direct Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट में आने के बाद आप देख सकते हो, अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हो, विन हो जाते हो, तो आपको 50,000 Per Month के हिसाब से मिलेगा। इधर डायरेक्ट लिखा हुआ है। और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसका डिटेल्स सब कुछ आप इधर देख सकते हो, तो आप पढ़ लीजिए। तो मेन बात यही है कि आपको चार टॉपिक दिया गया है, इस टॉपिक के ऊपर आपको लिखना है और उसको सिलेक्शन किया जाएगा। अगर आप सिलेक्ट होते हो तो आपको Per Month 50,000 करके मिलेगा। और इसमें सिलेक्शन होने के बाद आपका ट्रेनिंग वगैरह भी होगा, मतलब 6 मंथ का, उसके बाद भी आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो आप पहले तो सिलेक्शन हो लीजिए। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको चार टॉपिक दिया गया है, जिसमें इंस्टीट्यूशन है, इवेंट्स है, पीपल्स है, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज है। तो इस चार टॉपिक में से कोई भी एक टॉपिक से आपको लिखना होगा। तो कैसे अप्लाई करेंगे, तो क्लिक here to submit, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आपको लॉगिन करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, तो हम लोग लॉगिन नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे Register. तो Register करने के लिए आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप नीचे देख सकते हो कि Register नाउ का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो इसमें आपका नाम दीजिए, ईमेल आईडी दीजिए, India तो रहेगा ही, फिर आपका मोबाइल नंबर दीजिए, आपका डेट ऑफ बर्थ इधर से सिलेक्शन कर लीजिए, फिर जो आपका जेंडर है, जेंडर को आप इधर से सिलेक्शन कर लीजिए, फिर आप क्रिएट न्यू अकाउंट ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो मैं इधर जो डिटेल्स वगैरह है फटाफट से मैं फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, इस ऑप्शन में क्लिक करते ही इस टाइप से आपका जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पे ओ टी पी जाएगा या ईमेल पे एक ओ टी पी जाएगा, कोई भी एक ओ टी पी इधर एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद फिर क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं कर दिया मेरा ओटीपी इधर एंटर, फिर क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक कर दिया। तो क्लिक करते ही जो मेरा अकाउंट बन चुका है और इधर देखिए जो मेरा मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आया है और मैसेज में एक पासवर्ड दिया गया है और जो मेरा मोबाइल नंबर ईमेल है वही मेरा यूज़र आईडी है। तो इधर क्या करेंगे, मेरा जो मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी इधर एंटर करेंगे, फिर पासवर्ड जो आया है मोबाइल पे वो एंटर करेंगे, फिर सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इस फॉर्म को ही आपको फिलअप करना है, मेन फॉर्म यही है। तो इसमें आपका नाम रहेगा, आपका फ़ोन नंबर रहेगा, फिर आपका ईमेल आईडी, आपका फादर या मदर नंबर देना है, फिर आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के हिसाब से आपको एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है जिसमें आपका टेंथ पास सर्टिफिकेट हो सकता है, कोई भी आईडी प्रूफ हो सकता है या इंडियन पासपोर्ट हो सकता है। तो आपको अपलोड करना है होगा फ्रेंड्स। इधर आप देख सकते हो अपलोड करना है, चूज फाइल में जाके आपको अपलोड कर देना है। फिर आपका इंडिया तो चूज़ रहेगा, फिर आपका स्टेट चूज़ कर लीजिए, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका सिटी, आपका पोस्टल कोड यानी पिन कोड नंबर, फिर आपका प्रेजेंट ऑक्यूपेशन क्या है, फिर आपका क्वालिफिकेशन आपको इधर देना है। और अगर आपको पहले कोई भी एक्सपीरियंस है लिखने के ऊपर, ऐसा नहीं आपको लिखने के ऊपर एक्सपीरियंस है तो इधर आप मेंशन कर सकते हो। फिर जो आपका जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज को आप सिलेक्शन कर लीजिए, कोई भी लैंग्वेज में आप लिख सकते हो और सभी लैंग्वेज इधर है। तो आपको क्या करना है, लैंग्वेज इधर से सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको टॉपिक इधर से सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सा टॉपिक में आप लिखेंगे। जैसे मैंने पहले बताया कि चार टॉपिक दिया गया है, इंस्टीट्यूशन, फिर events, peoples and constitutional values. तो जो भी आपको टॉपिक अच्छा लगे उसको चूज़ कर लीजिए और उस टॉपिक पर आपको लिखना है। कितना वर्ड का आपको टेन थाउजेंड वर्ड का आपको लिखना है। तो लिखने के बाद उसको पीडीएफ करके आपको इधर अपलोड करना होगा। अगर आप लैपटॉप पे लिखेंगे तो ही पीडीएफ बना के आप दे देंगे, अगर आ, कोई पेपर्स में लिखेंगे तो उसको पीडीएफ बना के आपको देना होगा। फिर इसका क्या होगा, इसका होगा मतलब चेकिंग। चेकिंग मतलब क्या है, आप कितना सही से लिखो हो, कितना इंटरेस्टिंग आपने लिखे हो और आपका लिखने का क्रिएटिविटी क्या है, वो सब मतलब एग्जामाइन किया जाएगा जो कमेटी रहेगा कमेटी के द्वारा। तो एग्जामाइन करने के बाद फिर आपको सिलेक्शन किया जाएगा। अगर आपका लिखना बहुत ही अच्छा है, मतलब समझ लीजिए बहुत ही अच्छा है, आप हाई लेवल में लिखते हो, आपका लिखने का तरीका, तो आप सिलेक्शन हो जाओगे। तो सिलेक्शन होने के बाद फिर आपका ट्रेनिंग वगैरह होगा और ट्रेनिंग होने के बाद आपको और भी अपॉर्चुनिटी मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट में ऐसे बहुत सारे लोगों को मतलब रिक्वायरमेंट होता है जिसमें उन लोगों को लिखने के मतलब डिपार्टमेंट में दिया जाता है। तो शायद इसीलिए मतलब ये कर रहा है, तो कंपटीशन जैसा है। अगर आप सिलेक्शन हो जाते हो तो सिलेक्शन होने के बाद फिर आप इस टाइप का जॉब भी कर सकते हो और जो आपका ट्रेनिंग होगा सिक्स मंथ का, उसमें भी आपको Per Month ₹50,000 करके दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको सिलेक्शन मिल जाता है तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है ये, मतलब इसमें अगर आपको राइटिंग में जाना है तो, तो आप इसको फिल कर लीजिए और जो मैंने प्रोसेस दिखाया है तो इस तरीके से आप फिल करके आपका जो भी टॉपिक है टॉपिक में आप चूज़ करके उस पर लिखे लिख के आप सबमिट वगैरह कर दीजिए, फिर आपका सिलेक्शन के लिए वेट करते रहिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.